Jai Hind दोस्तों, मेरे YouTube channel defence 93 में आप लोग का स्वागत है। जिन बच्चों का ssc gd 2018 के अंतर्गत सिलेक्शन हुआ है, जिनकी मेरिट लिस्ट में नाम हुए, मेरे तरफ से बहुत बहुत बधाई हो। और <clears throat> जिन बच्चों का नाम नहीं आ सका है, प्लीज़ उन्हें घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप लोगों को भी पता है कि ssc gd 2021 की वैकेंसीज मार्च में आपका ओपन होने वाला है। तो पहले सबसे पहली बात कि अपने आप में एक वर्ड है ऑल is well बोल के चलते हैं, क्योंकि देखिए बच्चे, जो भी चीज़ होते हैं आपके लिए अच्छे होते हैं, ठीक है, क्योंकि वो सारी चीज़ें होती है जो आप नहीं चाहते हो, ये आपके साथ होता है। जो आपके लिए अच्छा होता है वो आपके साथ अच्छा होता है, ठीक है। तो जब आप चाहते हो ना कि हमें ये चीज़ चाहिए, तो वो चीज़ आपको नहीं मिलता, लेकिन आपको वो चीज़ मिलता है जो आपके लिए अच्छा हो। क्लियर है? हम जो चाहते हैं वो हमारे वो हमारे लिए अच्छा हो या ना हो, ये भी फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन जो हमारे साथ होता है वो हमारे लिए अच्छा होता है। ये चीज़ याद रख लेना हमेशा। तो मेरा एक मोटिवेट आप लोग के लिए हमेशा दूंगा, ये चीज़ याद रख लेना कि ना करने से पछताने से बढ़िया है कि करके पछताओ। ना करने से पछताने से बढ़िया है कि करके पछताओ, इससे नहीं तो तजुर्बा मिलता लाइफ में, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं आपको बताने वाला हूं आज। ssc gd का जो Marks जो 2021 में जो एग्ज़ाम होने वाले हैं, जो बच्चे का सिलेक्शन एक दो नंबर के लिए रह गए हैं या चार नंबर के लिए रह गए हैं, वो बच्चे के लिए बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटीज़ इसलिए है क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम है। आप अगर अभी से लग जाएंगे तो पाँच से छः महीने के अंदर या सात महीने के अंतर्गत आप अपने रिजल्ट में बहुत बेहतर Marks ला सकते हैं। तो कैसे लाना है ये सारी तरीके बताऊंगा, किस तरीके का ढंग से तरीके से पढ़ना है, वो सारी चीज़ें के बारे में आज हम बताने वाले हैं। आपके लिए कौन से कौन से बेस्ट बुक हो सकते हैं, कौन से कौन से पॉइंट आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा, ये सारी चीज़ों पे बात करेंगे। इस वीडियोस को अंत तक देखेंगे तो आपको बहुत फ़ायदेमंद होने वाला है, ठीक है। आज हम बात करेंगे, बहुत सारे बच्चे का बार बार कमेंट आ रहा था मेरे पास कि सर इस बार नेगेटिव Marks होगा या नहीं होगा। तो बच्चे जो भी चीज़ें नॉलेज दूंगा मैं आपको, ये अपने तथ्यता और बहुत सारे रिकमेंड गोस्ट के वजह से मैं आपको एक न्यूज़ देने वाला हूँ कि क्या नेगेटिव Marks होगा या नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, ये सारी चीज़ें भी बताएंगे, ठीक है। तो यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आने वाली सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। बच्चे आज आपको जो हम बताने वाले हैं कि ssc gd का जो चार टर्म होते हैं, देखिए सबसे पहली बात है कि ssc gd का सिलेबस के बारे में हम जान लें, है ना। हम सभी बच्चों को पता है कि ssc gd का सिलेबस में चार सब्जेक्ट होता है, ठीक है। एक जो हमारा होता है मैथ, ठीक है, दूसरा होता है रीजनिंग, ठीक है बच्चा, फिर होता है जीके और जीएस, और एक होता है लैंग्वेज पेपर बच्चा, ठीक है। लैंग्वेज पेपर में आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों होते हैं, ठीक है। जो भी आप अपने लैंग्वेज को चूज कर सकते हैं। बहुत सारे बच्चे अपना उर्दू लैंग्वेज, शायद मेरे ख्याल से मैथिली सब लैंग्वेज होता होगा, मे बी आप अपने लैंग्वेज को देख लेना, लेकिन हम लोग का जो रिकमेंड लैंग्वेज होता है वो हिंदी और इंग्लिश में बोलता हूँ, ठीक है। ये चारों सब्जेक्ट होते हैं, चारों सब्जेक्ट में कितने कितने Marks होते हैं ये भी मैं बता दूँ। तो इसमें पच्चीस Marks होते हैं, ये भी पच्चीस Marks होते हैं, ये भी पच्चीस Marks होते हैं, ये भी पच्चीस, टोटल मतलब होता है हंड्रेड Marks का, ठीक है।
हंड्रेड Marks का मतलब होता है एक Marks एक क्वेश्चन, मतलब टोटल कितने होंगे, सौ क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। आप सौ क्वेश्चंस को आप कैसे फाइंड करेंगे, ये क्वेश्चंस को कैसे तरीके से सॉल्व करेंगे, कहीं ना कहीं आप एक चीज़ देखे होंगे कि बहुत सारे बच्चे को क्या पढ़ना होगा यार, यूपी का कटअप देख रहे होंगे आप, यूपी का कटअप 83 हो गया है, 83, कहीं कहीं आपका 77, 78 इस तरीके का कटअप गया। बच्चा 77 और 80 Marks लाना बहुत ही थोड़ा सा टफ वर्क होता है जो बच्चे लोग मेहनत करते हैं, क्योंकि 70 Marks परसेंट Marks कम नहीं होता किसी भी एग्जाम्स को लेकर। इतना कटअप जाने के बावजूद भी बच्चे लोग का सिलेक्शन कहीं ना कहीं रह जाता है। तो आपको भी पता होगा कि ये सिलेक्शंस में अच्छे Marks लाना क्या, आप बताइए, एक 83 बच्चा Marks लाया हुआ है, अब इसे कितना और मेहनत करेगा यार, कितना भी कितनी भी और मेहनत करेगा ये 90 तक जा सकता है। अब 90 तक जाएगा, पता है अभी 83 हो सकता है अगले बार 90 चले जाए। तो हम लोग को इस तरीका से प्रिपरेशन करना है कि हमारे जो अगले एग्जाम्स हैं, इस अगले एग्जाम्स में मैं उस तरीका का इतना Marks ले आऊँ जो मैं कट ऑफ में ना रहूँ। क्लियर है? हमको इस तरीका का तरीका के लिए चलना, मतलब अभी हमको अगर जान रहे हैं कि 66 में झारखंड का रिजल्ट बना है तो हमको इस तरीका का प्रिपरेशन करना है कि अगले बार अगर 70 भी Marks चला जाए कटअप तो हमको 70 से अबव Marks लाना है। मतलब हम जितने भी बच्चे तैयारी करेंगे, जितने भी बच्चे हमारे जो ssc gd की प्रिपरेशन कर रहे हैं, अगली तैयारी को इस तरीका के लिए चले कि आपको कटअप से अभी कटअप से कम से कम पाँच नंबर ज़्यादा लेके लाना होगा आपको, ठीक है। अभी जो कटअप है उससे पाँच नंबर ज़्यादा लाना पड़ेगा, मतलब यदि 66 गया है तो 70 लगभग आपको लाना पड़ेगा। क्लियर है? अब मैं बात करूंगा लाएं कैसे, कौन से बच्चे किस तरीके से प्रिपरेशन करें, आपके लिए सबसे बेहतर बुक क्या हो सकता है, ये चीज़ें मैं बताऊंगा, ठीक है। देखिए बहुत सारे बच्चों का कमेंट आता है कि सर सबसे बेहतर बुक क्या हो सकता है। देखिए बच्चे, बुक के पीछे मत भागिए, मैं आप लोग को बताता हूँ, बुक के पीछे मत भागिए। देखिए अगर हम चलते पहला मैथ की ओर बात करते हैं, ठीक है। मैथ में क्या है, तो मैथ में 25 क्वेश्चंस हैं, 25 क्वेश्चंस आएंगे। तो सबसे पहले हमको क्या करना है, सबसे पहले हमको दो या तीन सालों का प्रीवियस ईयर उठा लेना है, ठीक है। सबसे पहला काम जो हमारा रहेगा, सबसे पहले क्या करेंगे, प्रीवियस ईयर उठाएंगे। प्रीवियस ईयर में हम देखेंगे कि कौन से पोर्शन से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए। मतलब एक कॉपी और कलम लेके बैठेंगे और कॉपी कलम में आप देखेंगे तो आप अगर नहीं देखे होंगे तो मेरी प्रीवियस एक वीडियो डाला था, इसमें बता दिया था कि कौन से पोर्शन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फिर भी अगर आपको विश्वास नहीं है तो आप क्या करें, तीन सालों या चार सालों का जो आपको प्रीवियस ईयर या तो छोड़ दीजिए, आप क्या करिए कि 2019 का जो हमारा ऑनलाइन एग्जाम्स हुए हैं इसके सारी सीरीज का पीडीएफ अवेलेबल करिए। आप अगर नहीं होगा तो पीडीएफ बाई कर सकते हैं, इसका मात्र फिफ्टी रुपीज़ चार्ज है। आपको मेरा नंबर दिया हुआ है nine six nine three six four seven eight seven one पे आप मेरे द्वारा तैयार किया गया प्रीवियस ईयर के पीडीएफ को ले सकते हैं पचास रुपये में। इसमें सारे देखिए कि कहाँ से क्वेश्चंस पूछे गए हैं, ठीक है। ये क्वेश्चंस जो बेसिकली मैथ के क्वेश्चंस जो हैं कहीं ना कहीं रिपीट होते हैं, तो ये हमारा एक प्रॉपर टॉपिक है। बारह ऐसे टॉपिक है जिससे सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए। मतलब यदि हम 25 क्वेश्चन है तो लगभग 22 से 23 क्वेश्चन हमेशा उसी 12 टॉपिक से क्वेश्चन पूछे, तो हम क्यों नहीं उसी 12 टॉपिक को क्लियर करेंगे, सबसे पहली बात है ना।
प्रीवियस ईयर से हमें पता चलता है कि कौन से क्वेश्चन कहां से पूछे जाते हैं। रीजनिंग में भी यही हाल है, रीजनिंग का भी आपको यही मिलेगा कि कौन से कौन से, तो आपको 16 मात्र ऐसे टॉपिक होंगे। मतलब अगर इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात एक बात करें तो 12 ऐसे टॉपिक रीजनिंग में भी है जिससे हमेशा क्वेश्चन पूछे गए। लेकिन अगर फाइनल टॉपिक के बारे में बात करें तो 16 टॉपिक इसमें रीजनिंग में आते हैं, ठीक है। अब ये दोनों टॉपिक्स ऐसे हैं, अगर हम 25 और 25 दोनों के बारे में बात करेंगे तो लगभग 50 Marks दोनों लाना चाहिए, ठीक है। अगर 50, 50 Marks अगर मेरा है तो अगर हम 47 और 48 Marks अगर ले आते हैं, देखिए आएगा कैसे। अगर हम मैथ और रीजनिंग पे अगर कमांड लगाएं, अभी सबसे ज़्यादा Marks देखिए कम, बहुत ज़्यादा Marks उठाने का तौर तरीका क्या है कि मैथ और रीजनिंग को पकड़ करिए। मैथ और रीजनिंग को अगर आप पकड़ लेते हैं तो 100 सी बात है कि 50 में 50 नहीं तो 48 और 47 तो ले सकते हैं, 100% ले आएंगे यार। अगर आप मेहनत करेंगे, हल्का भी मेहनत करेंगे तो आप, बहुत सारे बच्चे मेहनत करने से डरते हैं यार। प्रीवियस ईयर का मैं कितने बार उठा के करा रहा हूं क्वेश्चंस, मैथ और रीजनिंग का करा रहा हूं, इसमें व्यूज नहीं जाएगा। यही अगर मैं डाल दिया कि ssc gd में 400 में 400 कैसे लाए, ssc gd में 100 में 100 कैसे लाए, व्यू चला जाएगा। मैं बोलता हूं अपने मेहनत से पछतावा मत करो, अपने मेहनत से पीछे मत हटो। आप यही अभी पछता रहे हो, आपका सिलेक्शन नहीं हुआ, माथा धर के बैठे लो यार मेरा रिजल्ट रिजल्ट ना हो तो बाबू मेहनत करना पड़ेगा, अपने आप को पसीना में डालना पड़ेगा। समझ में आया? अपने आप को पसीना निकालना पड़ेगा अपने बॉडी से। दुख इस चीज का नहीं है कि आप क्या कर रहे हो, दुख इस चीज का है कि आप समय कहां गंवा रहे हो यार। 50 में अगर आप 48 या 47 ले आते हो, अगर मैथ रीजनिंग इतना इजी है, ssc gd में जो बच्चा सबसे बड़ा लोल होगा ना, वो उसको भी बैठा दोगे ना, वो भी कम से कम 50 में 30 नंबर तो जरूर लाएगा, चाहे लोल क्यों ना हो। मैथ रीजनिंग में 50 में 50 उठाना ssc gd के लिए बहुत ही इजी है। क्लियर मैं बता दूं, अगर आप मेहनत करोगे तो। प्रीवियस ईयर का उठाइए, आपको कुछ नहीं करना, प्रीवियस ईयर को खत्म कर दीजिए, खत्म करिए कम से कम इसको रिवाइज करके। नहीं तो आप, आप मेरे को बता दीजिएगा सर कि मेरा जो अभी जीके जीएस का जो मैथ या रीजनिंग का जो क्वेश्चन आता है वो हमसे नहीं बन पा रहा है। मेरे चैनल पे मैथ और रीजनिंग का रेगुलर क्लास चल रहा है, उस पर जुड़िए। मैं गारंटी दिलाता हूं 50 में 50 लाने का। मैं दिल आपको चैलेंज करवाता हूं कि मैं ले आऊंगा आप लोग को मेरे द्वारा, अगर जिस तरीके से मैं बता रहा हूं इस तरीके से अगर आप वीडियोस को देखते हैं और फॉलो करते हैं मेरे क्वेश्चंस को और आंसर को, ठीक है। अब आती रही बात रीजनिंग, जीके जीएस और लैंग्वेज पेपर का। लैंग्वेज पेपर और जीके जीएस में क्या करना है आपको मैं बता देता हूं। इसमें से लास्ट जो आपका एग्जाम होगा, जब आपके 2 महीने जब बचेंगे तो 2 महीने के टर्म के एंड में आप जीके जीएस की मेन फोकस क्या करना है, करंट अफेयर पे ध्यान देना है। और करंट अफेयर पे क्या ध्यान देना है, जो डिफेंस से रिलेटेड, जो डिफेंस से रिलेटेड एक्सरसाइज होता है, एक्सरसाइज होता है, जो डिफेंस से रिलेटेड जितने विमान आते हैं, जितने लड़ाकू विमान आते हैं, ये सारी चीजों को माइंड में रख लेना है। और कौन से कौन से डिफेंस की कब डिस्कवर हुआ था, कब यहाँ इंडिया में लाया गया था, ये सारी चीजों के बारे में बात कर देख लेंगे आप, ठीक है। पहली बात बताते हैं, इंडिया का सबसे पहला डिफेंस कौन है, कौन पैरामिलिट्रीज में अंदर आता है सबसे पहला, ये सारी चीजों के बारे में आप पढ़ लेंगे। इसके बाद आपको करना क्या है, जीके जीएस के लिए आपको एक बुक रिकमेंड करता हूं। ये बुक का नाम क्या है वो भी मैं बता देता हूं, ठीक है।
मुकेश के द्वारा बुक लिखी गई है, मेरे द्वारा बुक लिखी गई है, मैं गारंटी देता हूं जीके जीएस मुकेश के द्वारा लिखी गई है, जो आपको स्पीड द्वारा छापी गई है, ठीक है। आप क्या करेंगे, उसको उठा लेंगे 2021 के लिए सबसे बेहतर है। अगर आप चाहते हैं कि ये बुक को नहीं मार्केट में मिलती है तो आप मेरे नंबर पे जाके ऑर्डर दे सकते हैं। आपको नंबर पे नम, दो से तीन दिन का के अंदर आपका ऑर्डर देंगे तो आपके पास पहुंच जाएगा, ठीक है। आपको क्या करना है, जीके जीएस का जितना निचोड़ा गया, मतलब पंद्रह सालों से जितना जीके जीएस का स्पेशल बुक बनाया गया है, जो जितना भी क्वेश्चन जीके जीएस से उठाया गया है, इसी से उठा के आपका एक बुक बनाया गया है, जैसे एक भी क्वेश्चन बाहर आने का मतलब ही नहीं बनता। मतलब करंट अफेयर को छोड़ के अगर आप इस चीज बुक को पढ़ेंगे तो मैं गारंटी दिलाता हूं कि यदि 25 क्वेश्चन है तो इसमें से 19 और 18 Marks तो उसी से पूछे जाएंगे। करंट अफेयर का आपको पता होगा कि 5-6 क्वेश्चन वहां से देते हैं, ठीक है। अब लैंग्वेज पेपर में बात करेंगे। लैंग्वेज पेपर में क्या करना है आप लोग को, एक चीज ध्यान रखना है कि आप जो पढ़ते हैं, आप जो पढ़ते हैं इसको ऑफलाइन टेस्ट नहीं मारे। आप जो पढ़ते हैं आपका इसका ऑफलाइन टेस्ट नहीं मारे। आपको करना क्या है वो भी मैं बता देता हूं कैसे करना है। आप क्या करें कि ऑनलाइन टेस्ट मारने की हिम्मत करिए, क्योंकि बच्चे आपका एग्जाम्स ऑनलाइन है ना कि ऑफलाइन है। ऑफलाइन और ऑनलाइन एग्जाम्स में बहुत डिफरेंस है। ऑफलाइन में आपको यह चीज नहीं पता चल पाता कि आपका एक्यूरेसी कितनी है और आपका परसेंटाइल कितना बढ़िया है, ठीक है, और आपकी कौन से सेक्टर में ज्यादा पकड़ है। लेकिन ऑनलाइन में यही डिफरेंस है कि ऑनलाइन में आप अगर एक्यूरेसी कितना है, आपका परसेंटाइल कितना है और कौन से सब्जेक्ट में आप ज्यादा गलती कर रहे हैं, इसमें आपको पता चल जाता है। और रिजल्ट भी तुरंत दे देता है कि आपका Marks कितना है इसमें, बल्कि यह भी बता देता है कि आप ओबीसी कटअप से बाहर हैं या अंदर हैं, या जनरल से बाहर हैं या अंदर है, या एससी एसटी सभी का कटअप वाइज दे देता है। ऑल ओवर इंडिया के बच्चों को इसमें बैठाता है इस एग्जाम में। यहाँ एक बच्चे एग्जाम नहीं देते, इसमें ऑल ओवर इंडिया के हजारों लाखों बच्चे एग्जाम देते हैं। इसमें आपका रैंक भी बता देता है कि आप इतने बच्चे में से आप कितने नंबर पर रैंक लाए हो। इतना बेहतर चीज है, करना कुछ नहीं है। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, Pariksha Application को डाउनलोड करिए और मुकेश 50 कोड यूज करिए, रेफरल कोड, आपको 50% डिस्काउंट मिलेगा। 120 130 रुपए का चार्ज लगेगा यार, 120 130 रुपए खाकर फेंक दे हुए बाहर, लेकिन ये एक साल के लिए आपको प्रोवाइड होगा। एक साल धन कर पूरा प्रैक्टिस करिए ऑनलाइन सेट पे। करना क्या है, अगर मैं 100 क्वेश्चंस को मार रहा हूं, अगर 100 क्वेश्चन में अगर 50 क्वेश्चन को मैं सही कर दिया हूं तो 50 क्वेश्चन मेरे नहीं। अब ये 50 क्वेश्चन जो गलत किया हूं इसको देखिए ना, ऑनलाइन यहां पर बता देता है आपको कि ठीक करना कैसे है, इस क्वेश्चन का बनेगा किस तरीके से। अब 50 क्वेश्चन को हम अगर देखेंगे पर डे अगर दो सेट लगाएंगे तो पर डे हम 50 50 100 क्वेश्चन को देखने की कोशिश किए। हो सकता है कि अगला टेस्ट में इसी 100 क्वेश्चन में से आपको दो क्वेश्चन देखने को मिल जाए, तो यहां तो इंप्रूव होगा ना, बावन नंबर यहां आया ना। तो धीरे धीरे ही कहते हैं ना, बूंद घड़े में धीरे धीरे घड़े से बूंद में भरता है। क्लियर है? तो आप प्रैक्टिस करिए, ऑनलाइन प्रैक्टिस करिए, ऑफलाइन नहीं करिए। बहुत टेस्ट सीरीज में देखते हैं बच्चे लोग को जो सर हमने टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर दिया ऑफलाइन में, ऑफलाइन से नहीं होगा बच्चा, ऑफलाइन से आपकी एक्यूरेसी, आपकी टाइम टाइमिंग, कोई भी चीज पता नहीं चल पाता है। लेकिन ऑनलाइन मार के देखिएगा, उस दिन आपको औकात नजर आएगा। जो बच्चा बोलता है ना कि सर हम ऑफलाइन मारे थे मेरा बासठ नंबर आ रहा है, आप ऑफलाइन नहीं ऑनलाइन मार के देखिए, इसके बाद हमको बताइएगा सर आपका कितना Marks आ रहा है, ठीक है। क्या रीजंस है ऑफलाइन और ऑनलाइन में डिफरेंस? एक ही चीज है कि आप जब ऑनलाइन मारते हैं तो ऑनलाइन में आपको एक्यूरेसी परसेंटाइल का दिक्कत नहीं, आपका प्रेशर टाइमिंग का होता है, क्योंकि यहाँ पे आपका टाइमिंग शो होते रहता है, क्योंकि एक घंटा टाइम है तो कट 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 कम होते रहता है, नो डेढ़ घंटा टाइम है तो कट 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 कम होते रहता है, आपका प्रेशर थोड़ा सा टाइम पे रहेगा। तो इस तरीके से क्या रहेगा, जब आप प्रैक्टिस करेंगे ऑनलाइन ना, तो ऑनलाइन से आपका इंप्रूव बढ़ेगा, यार मैं हम टाइमिंग को झेलना और किसी क्वेश्चन को कम टाइम में बनाने, कम समय में बनाने का एक माइंड में आपका सेटअप रहेगा जो वहां पर आपको काम आएगा, ठीक है। तो अगर आपको कर ऑनलाइन मारना है तो Pariksha Application का लिंक दिया हुआ है, डाउनलोड करिए और मेरा रेफरल कोड मुकेश फिफ्टी को यूज करिए, ठीक है। अब जीके जीएस लैंग्वेज पेपर को क्या करना है, लैंग्वेज पेपर का पीडीएफ सभी को इंग्लिश और हिंदी को फ्री एंड कॉस्ट मेरे द्वारा दिया जाएगा। लैंग्वेज पेपर में कुछ नहीं करना है, सात और छह मतलब टोटल तेरह टॉपिक्स हैं, तेरह टॉपिक्स को मैं कवर करा दिया हूं, एक बुक बना रहा हूं, आपको बहुत जल्दी नजर आएगा। इंग्लिश और हिंदी दोनों में आपको language paper free and cost PDF provide हो जाएगी। आप लोग टेंशन लैंग्वेज पेपर का ना लें, लैंग्वेज टेंशन आपको लेना है मैथ और रीजनिंग पे और जीके जीएस पे, ठीक है। ये तीनों चीज पे बेहतरीन फोकस करना है, जिसमें अगर पचहत्तर पचहत्तर Marks में कम से कम आपको सत्तर लाना ही लाना है, एनी हाउ उठाना है, समझे ना। तो इस तरीके से अगर आप पढ़ाई करते हैं तो 100 परसेंट दो हज़ार इक्कीस के जो एग्जाम्स में है आपको बेहतरीन Marks और अच्छे Marks उठाने का अच्छा रिजल्ट आने पाने का आपको मोनोबत मिलेगा। अब मैं बात करूं कि क्या नेगेटिव Marks होंगे, नेगेटिव Marks मैं गारंटी लिखे देता हूं नहीं रहने वाला है, अभी नहीं, अभी तीन लगातार तीन एग्जामों तक नहीं होगा, आगे क्या होगा भविष्य में मुझे नहीं पता, लेकिन अभी लगातार तीन एग्जाम में नेगेटिव Marks नहीं रहने वाला है, ठीक है। जो इतने बच्चे वीडियोस बना देते हैं ना, यूट्यूब पे आते हैं कि नेगेटिव Marks दो आ गया, लो आ गया, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। नेगेटिव Marks ssc gd के अंतर्गत अभी तो फिलहाल नहीं आएगा, ठीक है। तो आप कोशिश करिए, इसका फायदा उठाइए। अगर बच्चे नेगेटिव Marks आ गया तो कटअप में भी गिराव होगा, ये याद रख लेना। नेगेटिव Marks आने पर जो कटअप अभी पचासी और सत्तर अस्सी जाता है ना, वो कटअप से उठ के यहाँ पे आ जाएगा पैंसठ और सत्तर में, ठीक है। तो आप इस चीज का टेंशन ना लें, नेगेटिव मार्क रहेगा भी तो कटअप भी नीचे गिरेगा, ठीक है। कटअप में गिरावट बहुत ज्यादा आएगा। जो बच्चे सौ में नेगेटिव मार्क के डर से नेगेटिव नहीं होने के मार्क से सौ में सौ क्वेश्चन मार्क के आते हैं ना, वो बच्चे डर रहेगा। जो बच्चे पास एक्सपीरियंस होगा वो साठ से सत्तर क्वेश्चन ज्यादा टच नहीं कर पाएगा। ये मेरा एक्सपीरियंस है और लोगों का एक्सपीरियंस होगा जो बच्चे लोग एग्जाम अच्छे से देते होंगे, ठीक है। तो I hope video अच्छा लगा होगा तो वीडियोस को लाइक करो और ज्यादा से ज्यादा वीडियोस को शेयर करो जो लोगों के पास अवेयर हो सके इस चीज को लेकर, दो हज़ार इक्कीस के एग्जाम्स को लेकर। Jai Hind, जय भारत।